हेलो गुड मॉर्निंग कैसे हो आप सब लोग आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे और बस निकल चुके हैं हम अपनी मंजिल के होम तो हम 80 किलो मिटर्स पीछे रुके थे तो उसकी वज़े से अब फिर से हम निकल रहे हैं अपनी मंजिल की तरफ तो रास्ते में जाते ज लिगेक्रांटाइं रे में तो ऐन प्रिकी किता सुन्दर है यह बीद है किता सुंदर है, इधर भी पेध है, सब जगां पेध है क्या चाहिए आपको चश्मा ज़ती है वाउ, इधर देखो पानी है पानी है हाँ अच्छा, और आपको क्या चाहिए अब को क्या चाहिए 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 यह यह लोग चाहिए लगाओ चाहिए थाना आपको तो फाइनली यहां हमने गुजरात को गुडबाई करके राजस्तान को हेलो कर दिया है क्योंकि हम अब एंटर हो चुकी है राजस्तान में और आप देख सकते हैं वही मैं आपको दिखाने की यहां पे कोशिश कर रहे हूं कि हम बॉर्डर पे थे इक्स्राइम पे गुजरात तोस्तु ना रही ठोल में पोपड़त दो ख़्यात राजस्तान के गुजरात के जा रहे थे पनेनर सके राजस्तान के पहां पाहाडों के पहार्श्तानी बॉहेट सुन्दर हूंग तो महरा स्ट्र के बाद और करमें के लिएक ऑग ड्रहेन देहां पर इस घ्री देख एक् मतलब पहाडों के ऊपर जाना वहाँ से नीचे आना इधर जाना उधर जाना तो उस सब को देखते हूँ न मुझे एक गाना याद आ रहा है कौन सा था वो सफर खुब सूरत है मन्जिल से भी तो इतना सुहाना सफर करते हुए जाते हुए ऐसा तो हो नहीं सकता कि इतनी सारी गाड़ें और जाम ना लगे तो हमें हमारे सफर को नजर लग गई इस जाम के और 5, 10, 15, 20 मिनिट के बाद जब हमने बहुत सारा वेट किया उस जाम में कड़े होकर फिर हमें पता चला कि एक बस के कारण इतनी सारी गाड़िया रुकी हुई थी तो ये है वो बस जिसकी वज़े से इतनी सारी गाड़िया रुकी हुई थी और आपको जाम में दिखाती हूँ आगे इतना बड़ा यहां से जो गाड़िया उसके पीछे थी बस के पीछे वो आगे 15 से 20 मिनिट तक हमें सिरफ गाड़िया दिख रही थी उस साइड पे जो स्टॉप थी लोग वहां से निकले हुए थे बाहर और राम से कोई बिस्किट खा रहा था कोई बंदरों के साथ खेल रहा था कोई अपने बच्चों को कुछ खिला रहा था मतलब इतना सब कुछ चल रहा था ना कि रोड पे ही लोग आके आराम से पिकनिक मनाना शुरू कर दिया था क्योंकि कैसा लगा मेरे मजाक तो अब जाके हम फाइनली अपनी मंजिल की एंट्री पे पहुंचे हैं अभी मंजिल पे नहीं पहुंचे है तो देखो अब तो यहां हमारी एंट्री होती है माउंट आबू येस वी आर इन माउंट आबू जो की है बहुत उंचे परवत पर और एक पूरा शहर एक सीटी छोटा सा बसाया हुए उन्होंने मतलब हर एक चीज मिलेगी वहां आपको बट जो नजारे हैं वहां के वाउ वाउ ब्यूटिफूब ब्यूटिफूब वाउ ब्यूटिफूब फाइनली पहुच गए हम गुरू शिकर यह है बहुत जादा भीड़ है बहुत जादा मंदिर दिखाती हम आपको डो मिनिट पता नहीं दिखेगा यह नहीं देखो यहां पे यह है पूरण है, वाइट कलर कर जो है शायद मंदीर है, यहां पे सब पार्किंग है, बहुत जाधा भीर है बहुत जाधा बहुत जाधा इस वाफुट यहाद दूप बहुत है यहार, दूप बहुत जाधा है जाते हम ओपर, वहाद को चाहिए बहुत उपर है वो है मंदीर वो है मंदीर के दर्शन करने के बाद अक्चली वहाँ पे बहुत सब भीड़ती तो इसलिए मैंने मंदीर का कोई फूटेज वहाँ नहीं लिया वीडियो नहीं लिया तो मोबाइल वगरे मैंने सब अंदर रख दिये थे पर्स में और उसके बाद जो मैंने वहाँ पे शांती से दर्शन किये हैं यह जाला जवाब भी हूँ पूरा नीचे आपको दिखेगा भी नहीं पूरा नीचे है और हम बहुत ज्यादा उपर हैं मेरे ख्याल से फंदरा सो पुछ तो है पता नहीं कितना है उन्चाइब है चड़ो उत्रो चड़ो उत्रो इतना ही हो रहे है बहुत ज्यादा उपर है यार का इस पहारी पहारा है तो यह थे सीनरी जो बहुत सुंदर सुंदर संदर शेंडरी से यूनीक थे रज़्यस्तान के दीजाएं के जो कल्चर है वो सब इसमें रिप्रेजेंट किये गए थे वो बहुत सुंदर लग रहे थे और उसके बाद ये कुछ अलग टाइब का शोवपीस वगेरा थे जो घर पे बहुत सुंदर लगते हैं जब हम किसी के घर पर जाते हैं तो बहुत घर पे मैंने ये देखा है लग उनीक थे मतलब मैंने आज तक ऐसे पर्स नहीं देखे थे बहुत जादा ये हैवी थे जब मैंने हाथ में इनको लिया ना बहुत जादा हैवी थे और ये है शाम के संसेट का पॉइंट जो बहुत सुंदर था इसके लिए हमने देड़ घंटा वहां पे वेट किया था और आप देख सकते हो कैसे इस सूरज ने हमें गुडबाई कह दिया और इसी के साथ मैं भी आपको गुडबाई कहती हूं और मिलती हो नेक्स्ट व्लॉग में पॉप krijण अबर मिलती हो करेक्सा लो हो कि जैसे बहूंian कि तुम मैं अमिलती हो पार आपको देख से जाफ सेरे और में रहाजर सेचित्व कि अप्राइन के से भचा擦 होmesi झाघनें के तenti है ताप आपको ओूबाउडए आपको अइसरा और आपको बहुतंग मैं ये झाल